Hello everyone, my name is Anurag, welcome back to Lal classes. तो हमारी जो क्लासेस चल रही हैं ग्रामर बेसिक टू एडवांस, उसमें अभी हम टॉपिक पर्सनल प्रोनाउन को कंप्लीट कर रहे हैं। ओके, तो आइए अभी हम जो यूजेस समझ रहे हैं उसको आगे समझते हैं। यूजेस समझने से पहले जो हमने पहले केसेस की बात की थी उसको एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, हमारे इंग्लिश ग्रामर में जो केसेस होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है नॉमिनेटिव केस, दूसरा होता है एक्यूजेटिव केस और तीसरा होता है पॉजिटिव केस। ओके, हम जानते हैं कि जो हमारा सेंटेंस होता है वो दो पार्ट से मिलके बनता है। एक पार्ट होता है सब्जेक्ट और उसका प्रीडिकेट। जब ये पूरा हो जाता है सब्जेक्ट प्लस प्रीडिकेट, तो ये हमारा पूरा एक सेंटेंस को फ्रेम कर देता है। ओके, तो अब ध्यान से समझिएगा, जब हम सब्जेक्ट में कोई नाउन को यूज़ करेंगे तो उस, उस नाउन को हम नॉमिनेटिव केस की नाउन कहेंगे, और जब हम प्रीडिकेट में नाउन को यूज़ करेंगे उस नाउन को हम एक्यूजेटिव केस कहेंगे। और पॉजिटिव केस जब पोजीशन डिनोट करना होता है, ओनरशिप डिनोट करने के लिए कोई नाउन आती है, उस टाइम पर हम पोजीशन डिनोट करना होता है तो उस नाउन को हम लोग कहते हैं पॉजिटिव केस। ओके, अब हम प्रीडिकेट में जानते हैं कि ट्रांजिटिव वर्ब के बाद जो ऑब्जेक्ट आता है वो भी नाउन आती है, जो हमारी प्रीपोजिशन आती है प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट जो आता है वो भी नाउन आती है, तो वहाँ पर जब कोई पोजीशन पाएगा तो उसे हम एक्यूजेटिव केस की नाउन कहेंगे। अब आइए जरा रूल को समझते हैं। पहला है each of the personal pronouns. हम पर्सनल प्रोनाउन जानते ही हैं, I, he, she, we, they has different for the accusative case. Okay, तो अब बात हो रही है एक्यूजेटिव केस की। इसके लिए जो personal pronoun I, he, she, we, they के लिए जब हम पर्सनल प्रोनाउन एक्यूजेटिव केस में यूज़ करते हैं तो उसकी पोजीशन पे हम आई की जगह पर मी यूज़ करते हैं, ही की जगह पर हिम यूज़ करते हैं, शी की जगह पर हर करते हैं, वी की जगह पर अस और दे की जगह पर दम देम। कहाँ पर? जब हम एक्यूजेटिव केस में पर्सनल प्रोनाउन आई ये सबको, वी इन सबको जब यूज़ करते हैं तो इनको जब हम चेंज करते हैं एक्यूजेटिव केस में तो ये बन जाते हैं me, him, her, us, them. Okay, it is a common mistake to use I for me. ये बहुत ही कॉमन मिस्टेक हो जाती है। लोग क्या करते हैं, मी की जगह पर आई को यूज़ कर देते हैं। अभी हम उसको सेंटेंस में और अच्छे से समझेंगे और आपको बहुत अच्छे समझ में भी आएगा। When the pronoun is connected by a, a conjunction, जब भी कोई प्रोनाउन जो कि ये आई, मी, ही ये सब जो है, जब भी एक कंजंक्शन से कनेक्टेड होती है और उसके साथ और भी कुछ वर्ड आते हैं एक्यूजेटिव केसेस में, तब हम आई की जगह पर मी यूज़ करेंगे, ही की जगह पर हिम यूज़ करेंगे, शी की जगह पर हर यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि एक्यूजेटिव केस जब भी आएगा तब हम जो है me him her us them ये सब यूज़ करेंगे पर्सनल प्रोनाउन की पोजीशन पे। ओके तो आइए अब समझते हैं। तो पहला आज का सेंटेंस है the presents are for you and me अब देखिए गिफ्ट है, वो आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है, ये सेंटेंस में लिखा है। तो हम क्या करते हैं, पहले जैसे सेंटेंस में मैंने बताया था कि सब्जेक्ट और प्रीडिकेट से सेंटेंस बनता है, अब ये एक हमारा पूरा सेंटेंस है, इसमें हम अलग अलग कर लेते हैं सब्जेक्ट को और प्रीडिकेट को। तो the present हमारा जो यहाँ तक है, ये हमारा सब्जेक्ट है, और इसी की बात के लिए आगे से आर जो आया हुआ है, ये सब हमारा यहाँ मी तक पूरा प्रीडिकेट है। अब मैंने आपको बताया अगर प्रीडिकेट में कोई नाउन आ रही है तो उसे हम एक्यूजेटिव केस की नाउन कहते हैं, और नाउन की ही जगह पर प्रोनाउन भी आ सकता है तो वो भी एक्यूजेटिव केस का होगा। तो अब हमने देखा the presents are are से हमारा क्या स्टार्ट हो गया, जो है प्रीडिकेट स्टार्ट हो गया। फॉर you and me, अब यहाँ पर हम आई यूज़ नहीं कर सकते। क्यों नहीं यूज़ कर सकते? लोग कॉमनली मिस्टेक यही कर देते हैं कि यहाँ पर आई यूज़ कर देते हैं, मगर ग्रामर अगर ग्रामर की भाषा में इसको हम समझे तो क्यों यूज़ नहीं करते वो आप ध्यान से समझिएगा। क्योंकि प्रीडिकेट स्टार्ट हो गया है तो इस पोजीशन में अगर कोई नाउन प्रोनाउन आएगी तो वो एक्यूजेटिव केस की ही आएगी, और एक्यूजेटिव केस में हमने क्या देखा है कि अगर आई के बारे में बात करेंगे हम तो आई की पोजीशन पे मी ही यूज़ होगा। ओके, मी यूज़ होगा, हिम यूज़ होगा, हर यूज़ होगा, अस होगा, देम होगा। तो अब आई के लिए अगर हमको कोई प्रोनाउन यूज़ करनी है तो क्या करेंगे हम यूज़, मी यूज़ करेंगे। इसी वजह से यहाँ पर मी यूज़ हुआ है, और ये आपको ध्यान रखना है। इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि लोग क्या करते हैं जल्दीबाजी में you and I करके आ जाते हैं, मगर क्या है इसमें, अगर एक्यूजेटिव केस के लिए हमको प्रोनाउन यूज़ करनी है तो एक्यूजेटिव फॉर्म की करनी होगी। तो अगर आई के लिए हमको एक्यूजेटिव केस चाहिए प्रोनाउन तो आई का बन जाता है मी, तो यहाँ पर हम मी यूज़ करेंगे। दूसरा सेंटेंस भी समझते हैं, my uncle asked my brother and me to dinner. अब अंकल ने मुझसे खाने के लिए पूछा, मुझसे पूछा, भाई से पूछा। तो अब इसमें अगर हम अलग अलग करें तो सब्जेक्ट तो सिर्फ my uncle ही है, क्योंकि यहाँ तक हमारा सब्जेक्ट और यहाँ से वर्ब स्टार्ट हो जाती है तो प्रीडिकेट स्टार्ट हुआ है, और ये लास्ट तक हमारा डिनर तक जाएगा। अब प्रीडिकेट में अगर कोई नाउन आए तो वो कौन सी केस की होगी, एक्यूजेटिव केस की होगी, और जब एक्यूजेटिव केस की होगी तो उसमें प्रोनाउन भी एक्यूजेटिव ही केस की होगी। तो एक्यूजेटिव केस में अगर आई हमारा जो है नॉमिनेटिव केस है तो इसके अगर इसके हमको चेंज करके किसमें लेके आना है, एक्यूजेटिव में लेके आना है, तो हमको एक्यूजेटिव में जाके देखना होगा, और एक्यूजेटिव में आई का चेंज करके मी हो जाता है। तो इसी वजह से यहाँ पर हमने मी यूज़ किया है। कभी-कभी लोग आई यूज़ कराते हैं, बहुत ज़्यादा ये कॉमन मिस्टेक हो जाती है। बहुत लोग, ज़्यादातर लोग अगर ग्रामर को ध्यान से नहीं पढ़ते हैं तो क्या करते हैं, यहाँ पर उनको लगता है कि यार आई ही होगा, मगर जब हम अगर रूल के बेसिस से चले, रूल को लेके चलें, तो वहाँ पर ये होता है अगर प्रीडिकेट में कोई प्रोनाउन आ रही है तो प्रीडिकेट के बाद एक्यूजेटिव केस की नाउन या प्रोनाउन आएगी, तो उसमें हमको एक्यूजेटिव केस की प्रोनाउन भी यूज़ करनी होगी। तो आई की जैसे हो गई मी, ओके, ही का हिज हो गया, हिम हो गया, ठीक है, और तुम्हारा शी का हर हो गया। तो ऐसे हमको यूज़ करते हुए, समझते हुए एक्यूजेटिव केस की ही प्रोनाउन हमको यूज़ करनी होगी। आज का जो दूसरा रूल है वो है note that but is a preposition in the following sentence. अब जो नीचे सेंटेंस दिया है इसमें जो बट है हमारा वो प्रीपोजिशन है, और जब बट प्रीपोजिशन बन के आ रहा है तो उसके बाद जो नाउन आएगी वो तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगी। ओके, तो अब देखते हैं, nobody will help you but me, कोई भी आपकी मदद नहीं करेगा मेरे अलावा। तो अब बट यहाँ पर आया हुआ है। ओके, अब बट के बाद प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आएगा प्रीपोजिशन का, तो यहाँ पर भी हम मी यूज करेंगे, आई यूज नहीं कर सकते। ओके, तो आज हमने टोटल दो रूल को समझा, बहुत ही अच्छे तरीके से समझा। पहला रूल हमने ये समझा कि जब भी बात अगर पर्सनल प्रोनाउन की हो रही है और पर्सनल प्रोनाउन अगर हमको एक्यूजेटिव केस मतलब कि प्रीडिकेट में अगर कोई नाउन या प्रोनाउन यूज़ हो रही है तो उसको हम एक्यूजेटिव केस की प्रोनाउन या नाउन कहते हैं। वहाँ पर अगर यूज़ हो रही है तो पर्सनल प्रोनाउन जो नॉमिनेटिव केस में लोग यूज़ कर आते हैं उसको हमको चेंज करके एक्यूजेटिव में करना होगा, जैसे कि आई का मी, वी का अस, दे का देम। ओके, तो ये करते हुए फिर हमको लिखना होगा और ये हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, दूसरा हमने समझा कि बट यहाँ पर प्रीपोजिशन की तरह यूज हुआ है तो उसके बाद हम प्रोनाउन यूज कर सकते हैं क्योंकि ऑब्जेक्ट के साथ आएगा, अदरवाइज प्रीपोजिशन जब आ रहा है तो उसके बाद ऑब्जेक्ट हमको लिखना ही पड़ेगा। तो ये ऑब्जेक्ट बन के आएगा, ऑब्जेक्ट की पोजीशन पे है तो एक्यूजेटिव केस की मी आएगी, आई आ ही नहीं सकता। ओके, तो आज हमने दो रूल समझे जो कि एक्यूजेटिव केस से ज़्यादा रिलेटेड थे। हमने पहले नॉमिनेटिव, एक्यूजेटिव और पॉजिटिव केस को समझा, सब्जेक्ट प्रीडिकेट क्या होता है उसको समझा, फिर सब्जेक्ट प्रीडिकेट को एनालाइज करते हुए फिर हमने इसको सॉल्व आउट किया। ओके, तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये रूल समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं तो प्लीज़ कमेंट करिए ताकि मैं आगे आने वाले वीडियो में मैं उसे क्लियर करूं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much. जय हिंद।